तो ये आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। सबसे पहले मैंने आपको बताया हमेशा कि पहले आपको डीआई आने के बाद सबसे पहले आपको डेटा को रीड करना है और उसके हिसाब से ही आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। सबसे पहले हम डेटा रीड करेंगे, भाई हमें गिवन क्या है और उसके हिसाब से देखेंगे क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या है। तो देख ले, चलिए देख लेते हैं क्या बोला है क्वेश्चन में। Per annum income of six man and percentage of backup of their spending patterns, ठीक है। तो पर एनम इनकम है, ये इनकम है इन लाख में, तो ये 2.05 लाख है, 1.59 लाख है, ये क्या है उसकी इनकम है, ठीक है। ये मैन हो गए, कितने मैन है तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, छः आदमी हैं, ठीक। अब ये इसकी इनकम है हंड्रेड परसेंट के बराबर है और percentage breaks in spend spending patterns, तो ये जो परसेंटेज गिवन है ईटिंग आउट twenty one point zero, twenty eight point twenty one point eight, ठीक है। शॉपिंग पर कितना खर्च किया, तो शॉपिंग पे खर्च किया उसने फोर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट, ठीक है। वॉचिंग मूवीज़ पे कितना खर्च किया, ट्वेंटी पॉइंट फोर परसेंट, ठीक है। एंड तो ऐसे ही आपको पूरा बताया कि हेल्थ पे इतना खर्च किया है, सेविंग पे इतना खर्च किया और मिसलिनियस जो है अदर खर्चे हुए वो उस पर कितना खर्च किया, तो ट्वेल्व पॉइंट थ्री परसेंट खर्च स्पेंड किया है। ये आपको इन्फॉर्मेशन गिवन है। ऐसे ही हर किसी पर्सन का है eating out, shopping, watching movies, health का, तो ये आपको गिवन है, ठीक है। और इसी के हिसाब से ये परसेंटेज है ना, यहाँ परसेंटेज लगा नहीं है बट आपको समझना ये परसेंटेज है और ये हंड्रेड परसेंट की वैल्यू होगी, इसकी वैल्यू होगी हंड्रेड परसेंट की, ठीक है। तो मैंने बताया था कि हर क्वेश्चन आने के बाद आपको वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को खुद सॉल्व करने का ट्राई करना है। और मैं जो कैलकुलेटिव, ये जो आपकी डी आई है कैलकुलेटिव डी आई है, है ना, और अगर इसकी मैं बात करूँगा तो आपको वीडियो को पॉज करके पहले क्वेश्चन को खुद सॉल्व करना है, उसके बाद ही मेरा एक्सप्रेशन देखना है। तो ये कैलकुलेटिव डी आई है और जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका जो डेटा ही है वो थोड़ा कैलकुलेटिव है, परसेंटेज में भी गिवन है और दूसरा परसेंटेज भी क्या है, सिंपल परसेंटेज नहीं है, पॉइंट में है ना, पॉइंट में है। तो ये वैल्यू भी तीन थ्री डिजिट की हो गई है और ये वैल्यू भी थ्री डिजिट की हो गई है, है ना। अब पूछ क्या रहा है हमें देखेंगे। अगर इस क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में बोला क्या what is the total amount of saving all man together. तो सेविंग क्या होता है, ये उसकी इनकम हो गई और इनकम का सेविंग कितना कर रहा है, फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट कर रहा है, ठीक है। सतीश की इनकम इतनी है और उसका सेविंग ये इतना कर रहा है, इतना परसेंट आपको फाइंड करना पड़ेगा और फिर इसकी इतना परसेंट फाइंड करना पड़ेगा, फिर इतना परसेंट, फिर इतना परसेंट और फिर इतना परसेंट। तो ये अगर बात करेंगे तो ये क्वेश्चन जो है वो कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, आपको इसे फर्स्ट राउंड में बिल्कुल नहीं करना है। जब आपके पास समय हो तभी आपको करना है, नहीं तो आप इस क्वेश्चन को स्किप कर सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। एग्जाम में इस क्वेश्चन को स्किप कर सकते हैं क्योंकि इसमें कैलकुलेशन काफ़ी है। पहले इसका आप इतना परसेंट निकालोगे, फिर इसका आप इतना परसेंट निकालोगे, फिर आप इसका इतना परसेंट निकालोगे और ऐसा करके सबको ऐड करके आपको बताना है। क्या करना है, इसको ऐड करके बताना है, ठीक है। तो फर्स्ट राउंड में नहीं करेंगे और सेकंड राउंड में भी करना पड़ा तो इसमें हम अप्रॉक्सीमेशन का यूज़ करेंगे, इसका यूज़ करेंगे अप्रॉक्सीमेशन का, ठीक है। तो जैसे ये फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट है तो इसको हम फोर्टीन ले लेंगे, इसको हम फिफ्टीन ले लेंगे, इसको हम सिक्सटीन ले लेंगे, इसको सिक्सटीन, इसको एटीन और इसको ट्वेंटी टू। और बाकी जो एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा वाले को हम क्या करेंगे, तो एक्स्ट्रा वाले को हम एक्स्ट्रा वाले को हम बाद में देखेंगे। एक्स्ट्रा वाले को क्या करेंगे, हम बाद में देखेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, बाद में देखेंगे इसको क्या करना है एक्स्ट्रा वाले को। ओके, चलिए देख लेते हैं।
तो 2.05 का कितना लेना है आपको, 14% लेना है। कितना लेना है, 14% आपको लेना है, ठीक है। तो आप कर लीजिए, इसमें मल्टीप्लाई कर लीजिए डायरेक्ट। अब अप्रोक्सीमेशन है और अप्रोक्सीमेशन में अगर हम ऑप्शन देखें तो वन नाइन्टी एट है, ये वन फोर्टी टू है, ये एटी नाइन है और ये वन फिफ्टी सिक्स है। तो काफ़ी डिफरेंस है इनमें, तो हम इसमें अप्रोक्सीमेशन का यूज़ कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, अप्रोक्सीमेशन का यूज़ कर सकते हैं। बट ये बैंक का क्वेश्चन है, बैंक में आया हुआ क्वेश्चन है और ये आपके लिए रिलेवेंट था, तो इसलिए मैंने इसे पिक किया है, ठीक है। तो देखो भाई ध्यान से क्या करना है आपको, सबसे पहले लेना है आपको ये पॉइंट फाइव को छोड़ देना, फोर्टीन परसेंट लेना है इसका, तो फोर्टीन परसेंट ले लीजिए तो जीरो हो जाएगा, चौदह पंच सौ सत्तर हो जाएगा, ठीक है। और चौदह दूनी अट्ठाईस, तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा twenty eight point seven zero. यहाँ लिख लेता हूँ twenty eight point seven zero हो जाएगा, ठीक है। हम्म, आगे चेक कर लेते हैं। अब फिफ्टीन परसेंट किसका, इसका, तो फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा सेवेंटी फाइव सेवन हो गया, fifteen into two thirty, thirty seven seven हो जाएगा, थ्री कैरी हो जाएगा, fifteen into three thirty three हो जाएगा, तो thirty three point seven five हो गया। कितना हो गया, thirty three point seven five, ठीक। अब आगे देख लेते हैं। <clears throat> नेक्स्ट one point one nine five का सिक्सटीन, तो सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, अस्सी, एट्टी, तो चवालीस और आठ बावन, ये हो जाएगा टू, फिफ्टीन हो गया कैरी, सिक्सटीन और सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन और वो कितना हो जाएगा फिफ्टीन, तो कितना हो जाएगा थर्टी वन, तो थर्टी वन पॉइंट टू जीरो कितना हो जाएगा, थर्टी वन पॉइंट टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। हम्म, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। टू से मल्टीप्लाई करना है सिक्सटीन को, तो कितना हो जाएगा थर्टी टू परसेंट, ठीक है। फिर वन पॉइंट सेवन फाइव से मल्टीप्लाई करना है एटीन का, तो जीरो नाइन हो जाएगा, एक सौ one twenty six plus nine one thirty five, one thirty five हो जाएगा, तो फाइव आ गया कैरी, थर्टीन हो गया, फाइव हो गया और कैरी हो गया थर्टीन, और ये हो जाएगा थर्टी वन, तो एटीन प्लस थर्टीन हो जाएगा thirty one, thirty one point five zero, ठीक है। ये हो गया। अब लास्ट बचा है हमारा, लास्ट चेक कर लेते हैं, तो इसको अच्छे से लिख लेता हूँ मैं, thirty one point five zero plus. अब ये ट्वेंटी टू का मल्टीप्लाई करना है इसमें, तो कर लीजिए भाई मल्टीप्लाई। ट्वेंटी टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, वन फिफ्टी फोर, फोर हो गया और फिर पॉइंट हो गया, फिर कैरी कितना हो गया है फिफ्टीन, ठीक है, ट्वेंटी वन और फिफ्टीन कितना हो जाएगा थर्टी सेवन हो जाएगा, कितना हो जाएगा थर्टी सेवन। चलिए ये हो गया है। अब इसको थोड़ा सा मैं ठीक से लिख लेता हूँ, थर्टी थ्री पॉइंट सेवन फाइव कितना था, हर था thirty three point seven five था, और इसको भी थोड़ा सा सही से लिख लेते हैं। ये कितना था आपका, तो ये था आपका थर्टी वन पॉइंट टू जीरो हो गया। अब ऐड कर लीजिए भाई सीधे सीधे, और ये ट्वेंटी एट कैरी हुआ था ना, ट्वेंटी नाइन हुआ था, हाँ ठीक है, ठीक है, ट्वेंटी नाइन ये ट्वेंटी नाइन और ये थर्टी वन कितना हो गया, सिक्सटी, सिक्सटी और ये कितना हो जाएगा नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री और thirty, one twenty three, one twenty five, twenty five और thirty, one fifty five, one fifty six, one fifty six और थर्टी, वन एटी सिक्स और plus seven, one eighty six plus seven कितना हो जाएगा वन नाइन्टी थ्री। तो ये पूरा को ऐड करके आया कितना वन नाइन्टी थ्री आ गया, कितना आ गया वन नाइन्टी थ्री। अब पॉइंट वाले ऐड कर लेते हैं, पॉइंट वाले ऐड कर लेते हैं, ये सेवेंटी हो गया, one seventy, one forty five, one forty five, one sixty five, उसके बाद वन सिक्सटी फाइव और fifty, two hundred fifteen, two hundred fifteen और फिर कितना है फोर्टी, टू हंड्रेड फिफ्टीन और फोर्टी, टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव, तो कितना हो जाएगा टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव मतलब कि तो ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव फाइव हो जाएगा, कितना हो जाएगा टू पॉइंट फाइव फाइव है ना, ऐड कर लीजिए कितना हो जाएगा one ninety five point five five. तो one ninety five point five five और जिसमें हमने ये अप्रॉक्सीमेशन वाला छोड़ दिया था, पॉइंट फाइव छोड़ दिया था, थ्री छोड़ दिया था, point four, point two, point four, तो मतलब जो भी आंसर होगा वो क्या होगा one ninety five, one one ninety six से बड़ा होगा, है ना। तो one fifty, one fifty six तो कैंसिल हो गया, वन एटी नाइन भी कैंसिल हो गया, वन फोर्टी फोर भी हो गया। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं, या तो आंसर ये होगा या तो आंसर नन ऑफ दिस होगा, ठीक है। तो अब जब हम इतना करीब पहुंच चुके हैं वन नाइन्टी फाइव के, हमने बहुत सारी अप्रॉक्स की वैल्यू छोड़ दी है, मतलब अगर हम इसको नहीं छोड़ते तो हम वन नाइन्टी एट के अप्रॉक्स आ जाते। अगर मुझे ऑप्शन चूज़ करना होता तो मैं बाकी चीज़ों को कैलकुलेट नहीं करता, मैं सीधा इसको आंसर क्लिक कर लेता, क्योंकि हम इसके नियरेस्ट पहुँच ही गए हैं, ठीक है। भले ही हमारे पास नन ऑफ दीज भी आंसर है, बट एकदम नियरेस्ट पहुँच गए। हाँ, अगर थोड़ा ज़्यादा अंतर होता और हमने कुछ छोड़ा नहीं होता अप्रॉक्सीमेशन का, अप्रॉक्सी अप्रॉक्सीमेशन की वजह से, तो फिर मैं इस आंसर को मार्क नहीं करता, ठीक है। तो आप आपको समझ में आ गया होगा, है ना। तो ये क्वेश्चन बहुत मतलब कैलकुलेटिव तो है, तो आपको इस तरीके से अप्रॉक्सीमेशन करके आपको करना है, और मुझे आपको एक्सप्लेन करना होता है तो मुझे सारी चीज़ें अच्छे से बतानी होती है, ठीक है। बट मैं एग्जाम में इतना नहीं करूँगा, ठीक है। तो उस हिसाब से जो, जो इसका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए और उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखिए और बताइए इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। देखिए क्या बोला है नेक्स्ट क्वेश्चन में। हम्म चलिए देख लेते हैं क्या बोला क्वेश्चन में। Who spends the maximum amount on shopping, who spends the maximum amount on shopping. तो कौन जो शॉपिंग पे है सबसे ज़्यादा मैक्सिमम अमाउंट स्पेंड करता है, ये आपसे बोल रहा है, है ना। मैक्सिमम स्पेंड्स इस Who spends the maximum amount on shopping, तो शॉपिंग पर कौन सबसे ज़्यादा मैक्सिमम अमाउंट शॉप करता है, स्पेंड करता है, ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो देखो शॉप 2.05 का कितना शॉपिंग पे खर्च करता है, 14.6%, ठीक है, और 2.25 पर 15.7, तो हमें हाईएस्ट निकालना है। अब देखो यहाँ परसेंटेज भी कम है और इनकम भी कम है, तो ये वाला आंसर तो हो ही नहीं सकता, है ना। अब हाईएस्ट तो हमें इन दोनों को कंपेयर करने पे आया, अब सतीश को हम कंपेयर करके देखेंगे इससे कोई बड़ी वैल्यू मिलती है नहीं मिलती है। देखो तो ये वन पॉइंट थोड़ा कम है, पॉइंट थ्री है ना, थर्टी थाउजेंड कम है, और परसेंटेज भी क्या है इसका ज़्यादा है, है ना, तो इसको हम कह नहीं सकते, ये ज़्यादा हो सकता है और उनका भी ज़्यादा हो सकता है सतीश का, ठीक है। तो ये आंसर भी हो सकता है, अब आगे चेक करेंगे। अभी हम देख लेते हैं वैल्यू को। अभी देखो इसकी इनकम भी कम है, इसका परसेंटेज भी कम है, तो ये सतीश और अरुण से ज़्यादा हो ही नहीं सकता, क्योंकि अरुण की इनकम देखो और सॉरी सतीश की इनकम देखो और अरुण की इनकम, इनका परसेंटेज भी क्या है ज़्यादा है और इसका परसेंटेज भी कम है, ठीक है, तो ये तो हो ही नहीं सकता। फिर आरिफ की बात करेंगे तो आरिफ की इनकम भी कम है और दूसरा इसका परसेंटेज भी कम है, तो ये तो हो ही नहीं सकता। अब सुरेश की बात करेंगे, सुरेश की इनकम भी बहुत कम है और परसेंटेज इसका ज़्यादा है, तो ये हमें चेक करना पड़ेगा, ये क्या करना पड़ेगा, हमें चेक करना पड़ेगा। तो तीन ऑप्शन तो इसमें हो गए कैंसिल, है ना। अब हमें देखना है कि ऑप्शन में हमारे कौन कौन बचे हैं। तो रवि बचा है और रवि तो हो ही नहीं सकता ऑप्शन में, सुरेश सुरेश है, सतीश है और अरुण है, ठीक है, और नन ऑफ तीस है। तो हम क्या करेंगे, अप्रोक्सीमेशन लेके इसको कैलकुलेट कर लेंगे। क्या करेंगे, अप्रोक्सीमेशन लेके कैलकुलेट कर लेंगे। ये पॉइंट सेवन, पॉइंट सिक्स और पॉइंट एट को हम छोड़ देंगे। अब देखते हैं क्या होगा इसका आंसर, ठीक है। तो अगर 15 से मल्टीप्लाई करें इसको, 15 फाइव से कितना हो जाएगा 75, 7 हो गया कैरी, 15 टू 37 कितना हो जाएगा 7, 3 हो गया कैरी, 15 टू 30 तो 33.75 है ना, कितना हो जाएगा 33.75। अब ये 15% निकाला है, बाकी 7 पॉइंट निकाला नहीं अपने, 0.7% नहीं निकाला। ये किसका है, तो ये सतीश का है। किसका है, सतीश का। अब देख लेते हैं हम किसका, अरुण का। तो अरुण का 16 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, सोलह पंचे अस्सी हो जाएगा, जीरो एट हो गया, सिक्सटीन नाइन ज़ा one forty four, one forty four और एट कितना हो जाएगा, one forty four eight one ninety two हो जाएगा, तो टू हो गया कैरी और नाइनटीन हो जाएगा वो, ठीक है। उसका सिक्सटीन वन ज़ा कितना हो जाएगा, सिक्सटीन सिक्सटीन वन ज़ा हो जाएगा और उसको मल्टी ऐड करने पर कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा thirty one point two zero हो जाएगा, थर्टी वन पॉइंट टू ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। ये किसका है भाई, तो ये है आपका अरुण का। ये किसका है, अरुण का। अब इसका चेक कर लेते हैं, इसका भी चेक कर लेते हैं ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। सुरेश का, ठीक है, सुरेश का भी चेक कर लेते हैं। तो 18 से 0 हो गया, 18 एक सौ वन ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, सिक्स हो गया कैरी, ट्वेल्व हो जाएगा कैरी, ठीक है। हम्म। फिर एटीन वन ज़ा एटीन और ट्वेल्व कितना हो जाएगा थर्टी, तो थर्टी पॉइंट सिक्स हो गया। अब तो ये तो हो ही नहीं सकता ज़्यादा, है ना। अब इन्हीं में डिफरेंस होगा क्योंकि ये थर्टी थ्री पॉइंट सेवन फाइव है और थर्टी वन पॉइंट टू जीरो और इसका पॉइंट वाली वैल्यू बची है, तो ये भी नहीं होगा, सुरेश भी नहीं होगा। अब दो ही ऑप्शन बचे। अगर हम बात करें कि आपको देखो इसका कितना सेवन पॉइंट सेवन परसेंट निकालना है और इसका आपको पॉइंट सिक्स परसेंट निकालना है। वैसे हम देखें तो सेवन पॉइंट सेवन परसेंट ज़्यादा होगा और इसकी इनकम भी ज़्यादा है, तो सतीश ही क्या होगा इसमें सबसे ज़्यादा होगा, सतीश ही क्या होगा इसमें मैक्सिमम होगा। तो अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की कि सबका जो, जो इन छः लोगों में सबसे ज़्यादा स्पेंड किसने किया है, तो वो सतीश ने किया है। किसने किया है? सतीश ने। किसने किया है? सतीश ने किया है, ठीक है। तो अगर इसका अप्रॉक्सीमेशन निकाले तो पॉइंट सेवन परसेंट निकालना है, टू पॉइंट टू फाइव का वो ज़्यादा आएगा वन पॉइंट नाइन फाइव के six percent, point six percent से, ओके। तो इसका आंसर क्या होगा? सतीश ही इसका राइट आंसर होगा। तो आई होप सभी को समझ में आ रहा होगा कि आपको अप्रॉक्सीमेशन यूज़ करके क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है कैलकुलेटिव वाला ही क्वेश्चन है और बैंक का क्वेश्चन है ये, है ना, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए इस टाइप के क्वेश्चंस की भी, इसलिए मैंने इसको पिक किया है, ओके। चले आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है, चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने में, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए और बताइए इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। चलिए देख लेते हैं ध्यान से समझना क्वेश्चन को, क्या बोला है। What is the respective ratio of the total amount spend Ravi on eating out. तो ईटिंग आउट रवि का हो गया है, ईटिंग आउट का, ईटिंग आउट का कितना है उसका ट्वेंटी वन पॉइंट एट परसेंट है, एंड वॉचिंग मूवीज़ का कितना है ट्वेंटी, ट्वेंटी पॉइंट फोर है, ठीक है। Movies together to total amount spend and Arun Ravi in the same, Arun in the same. तो अरुण का भी सेम, तो अरुण ये हो गया, उसका भी ये ईटिंग आउट का देखना है और किसका देखना है, इसका लेना है आपको वॉचिंग मूवीज़ का लेना है, ठीक है। तो रवि का ईटिंग आउट प्लस किसका लेना है, वॉचिंग मूवी का लेना है। वैसे अरुण का eating out plus watching movies का लेना है, क्या लेना है, वॉचिंग मूवीज़ का लेना है, ठीक है। ऐड कर लीजिए भाई इसको, तो अगर हम इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, twenty one, twenty four, twenty, forty two, forty two point, तो इन दोनों को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, फोर्टी टू पॉइंट टू हो जाएगा, कितना हो जाएगा, फोर्टी टू पॉइंट टू। तो ये हो गया है फोर्टी टू पॉइंट टू परसेंट निकालना है, किसका निकालना है, तो आपको निकालना है रवि का टोटल इनकम का। टोटल इनकम कितनी है, zero two point zero five, two point zero five की इनकम निकालना है, ठीक है, ओके। उसके बाद फोर्टीन पॉइंट, तो फोर्टीन और एटीन।
थर्टी टू पॉइंट एट कितना हो जाएगा, thirty two point eight into फिर कितना हो जाएगा, फिर हो जाएगा कितना, ये ये दिया है कितना वन पॉइंट नाइन फाइव हो जाएगा, कितना हो जाएगा वन पॉइंट नाइन फाइव, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये पॉइंट से ये पॉइंट हट जाएगा और फिर ये पॉइंट से ये पॉइंट भी हट जाएगा, हट गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, फाइव से डिवाइड होगा ये फोर टाइम वन टाइम, फाइव से डिवाइड होगा थ्री टाइम और नाइन टाइम हो जाएगा, ठीक है। ये फोर्टी वन से इसका एट टाइम्स दिख रहा था, फोर्टी वन से जाएगा एट टाइम्स, ठीक है। अब ये इससे कटेगा नहीं, दो ही से ही कटेगा, दो से काट दो ये जाएगा फोर टाइम और जाएगा टू वन वन, तो ऊपर कितना आ जाएगा टू हंड्रेड एलेवन अपॉन नीचे में कितना आ जाएगा एक सौ बीस और छत्तीस, एक सौ छप्पन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा two hundred eleven ratio one fifty six, कितना हो जाएगा two hundred eleven ratio one fifty six इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्या हो जाएगा two hundred eleven one fifty six. Okay clear है ना सभी को। चलिए आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से फटाफट, फिर चलते हैं हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने में, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखना है आपको, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी से आंसर इसका, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए देखिए ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को, क्या बोला है, amount spend by Suresh health. तो सुरेश की हेल्थ पर स्पेंड, सुरेश का किसका हेल्थ पर, सुरेश का हेल्थ पर स्पेंड करना है। तो सुरेश ये हो गया, उसका हेल्थ, इसकी इनकम ये है और उसका हेल्थ पे इतना परसेंट उसने स्पेंड किया। चलो ठीक है, ये तो हम कैलकुलेट कर लेंगे। What is the total percentage amount spend by all man together health, तो मतलब सबका हेल्थ पर निकालना है और उसको ऐड करना है। इसका भी हेल्थ पे इतना परसेंट निकालना है, फिर इसका भी हेल्थ पर इतना परसेंट निकालना है, फिर इसका भी हेल्थ पर इतना परसेंट निकालना है, फिर इसका भी हेल्थ पर इतना परसेंट निकालना है और फिर इसका भी हेल्थ पर इतना परसेंट निकालना है और सुरेश का भी ए, ए, निकाल कर सबको पूरे को ऐड करना पड़ेगा। ऐड करने के बाद यहाँ आ जाएगा ऑल का हेल्थ वाला और उसको कंपेयर करके आपको बताना है कितने परसेंट होगा, क्या बताना है कितने परसेंट होगा। अगर आप एग्जाम में इस क्वेश्चन को करेंगे तो आपका कितना टाइम जाएगा, अगर हम बात करें और बोला है कि इसमें जो हमें चाहिए अप्रॉक्सीमेट भी नहीं चाहिए, round off two digit after decimal, तो डेसिमल भी पूरा चाहिए हमें, क्या चाहिए डेसिमल भी चाहिए। तो अब देखो आप इसका इतना परसेंट निकालोगे, फिर इतना इसका परसेंट निकालोगे, इसका इतना परसेंट निकालोगे, फिर इसका इतना परसेंट निकालोगे, फिर इसका इतना और फिर इसका इतना, तो आपको कितना टाइम लगेगा? बैक मिनिमम आपको फिर भी पाँच मिनट लग जाएगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। कितना मिनट लग जाएगा? पाँच मिनट। और इस क्वेश्चन को अगर आप सॉल्व करते हो तो मिनिमम आपको पाँच मिनट लग जाएगा और पाँच मिनट में आप हो सकता है कि अगले कोई पाँच क्वेश्चन।
चार क्वेश्चन आप कर पाते, मगर ये जो क्वेश्चन है आपका पाँच, एक ही क्वेश्चन है, पाँच मिनट का टाइम आपका खा जाएगा। जब भी आपके इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन होती है तो आपको स्किप करना है। इन क्वेश्चन को क्या करना है, आपको स्किप करना है। क्या करना है, स्किप करना है। आई बात समझ में एग्जाम में? जब आपके पास अगर आपका एग्जाम हो गया है, आपके पास एक्स्ट्रा टाइम बचा है पाँच मिनट का, सात मिनट का, तब आप सेकेंड राउंड में इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आपको इस क्वेश्चन को स्किप करना है। क्या करना है, स्किप करना है, क्योंकि इतनी कैलकुलेशन आप एग्जाम में जल्दी से नहीं कर पाएंगे, है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बोला था कि मैं आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे लेके आऊँगा कि कौन से क्वेश्चन को आपको स्किप करना है वो भी बताऊंगा। तो ये उस टाइप का क्वेश्चन है जिसको आपको स्किप करना चाहिए एग्जाम में, ठीक है। बाकी अगर आपको करना है तो मैंने परसेंटेज निकालना बता ही दिया था अभी लास्ट के एक दो क्वेश्चन में। तो आप क्या करेंगे, इसको बढ़िया से आराम से आप चेक करेंगे, है ना। सेशन एंड होने के बाद इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपका होमवर्क वाला क्वेश्चन होगा, को आप आराम से कीजिएगा, ठीक है। अगर मैं भी कराने बैठूंगा तो मुझे समझाने में समझाना पड़ता तो बहुत टाइम लग जाएगा और ये आने वाले पाँच से सात क्वेश्चन का टाइम खा जाएगा, ठीक है। तो ये आप कर लीजिएगा, ओके, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए और बताइए इसका आंसर क्या होगा जल्दी से फटाफट। चलिए देख लेते क्वेश्चन में क्या बोला है। Per annum income of Ari Arif is approximately approximately Arif income कितनी है, ये है, तो ये one point seven five approximately. What is the percentage of total per annum income of all man together. तो ऑल मैन टुगेदर का मिला के बताना है, क्या बताना है, ऑल मैन टुगेदर का मिला के बताना है। तो देख लीजिए, ऐड कर लीजिए। देखो ये टू पॉइंट टू फाइव और टू पॉइंट नाइन फाइव दोनों मिलकर कितना बन जाएगा, फोर बन जाएगा। कितना हो जाएगा, फोर। वैसे ये और ये ये दोनों मिलकर भी क्या बन जाएंगे, फोर बन जाएंगे। फोर और फोर एट हो गया, और एट प्लस टू कितना हो जाएगा, टेन, और टेन प्लस ये हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा अलेवन पॉइंट सेवन जीरो। कितना हो जाएगा, अलेवन पॉइंट सेवन जीरो। यहाँ से ये पॉइंट हटाएंगे और यहाँ से इसको हटा देंगे, हट गया। अब क्या करना है, अब हमको बताना है कि अप्रॉक्सीमेटली कितना परसेंट है। अगर हम इसकी बात करें तो इसका जो दस परसेंट होगा, टेन परसेंट कितना हो जाएगा, टेन परसेंट होगा वन हंड्रेड सेवनटीन। तो ये वन हंड्रेड सेवनटीन से तो बड़ा है, one one seven one seventy five one hundred से तो बड़ा है, तो आंसर क्या होगा, दस परसेंट से बड़ा होगा। क्या होगा, दस परसेंट से बड़ा होगा, ठीक है। अगर दस परसेंट से बड़ा होगा, दस परसेंट से बड़ा होगा तो दस परसेंट तो हो ही नहीं सकता आंसर, ठीक है। दूसरी कंडीशन, अगर हम इसका बीस परसेंट निकालें तो बीस परसेंट कितना हो जाएगा, बाईस और चौदह, टू थर्टी फोर, कितना हो जाएगा, टू थर्टी फोर। अब ये टू थर्टी फोर से छोटा भी है, मतलब आंसर जो है बीस परसेंट से छोटा है, तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। अब दो ही ऑप्शन बचे। अब बीस परसेंट देखो, वन सेवेंटी फाइव और 175 और 234 में बहुत अंतर है। कितना अंतर है? बहुत अंतर है। तो 19 परसेंट भी नहीं हो सकता, क्योंकि एक परसेंट का अंतर कितना होगा, क्योंकि इसका एक अगर 10 परसेंट की वैल्यू कितनी है तो 1 परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, 1 परसेंट की वैल्यू 11.7 होगी, और इसमें अंतर कितने का आएगा, समथिंग ट्वेंटी फाइव और थर्टी फाइव, तो 60 का अंतर आ रहा है। कितने का अंतर आ रहा है? 60 का। तो 60 अगर एक परसेंट की वैल्यू बात करें, एक परसेंट की वैल्यू बारह बारह के बारह के नियरेस्ट आ रही है, तो बारह का पाँच गुना का अंतर है, यानी पाँच परसेंट के नियरेस्ट, कितना हो गया? पाँच परसेंट। तो इसमें जो डिफरेंस होगा बीस परसेंट से कितना कम होगा, तो अगर एलेवन पॉइंट सेवन देखें तो पाँच परसेंट के समथिंग होगा, पाँच गुने के समथिंग है इसका, फाइव टाइम्स है, फाइव टाइम्स कम है। तो बीस परसेंट से अगर पाँच परसेंट की वैल्यू कम करेंगे तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कितना, फिफ्टीन परसेंट होगा। क्या होगा? फिफ्टीन परसेंट, नाइनटीन परसेंट पे नहीं होगा, है ना। तो आपको ध्यान रखना है, कुछ क्वेश्चन ऐसे आपके अप्रॉक्सीमेशन से ही आपको करने पड़ेंगे जो कैलकुलेटिव क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। आपको समझना पड़ेगा क्या आंसर हो सकता है और क्या आंसर नहीं हो सकता, है ना, और इन चीज़ों को आपको यूज़ करना है। और मैंने बोला भी था आपको स्टार्टिंग में कि जैसे जैसे हमारी क्लासेस बढ़ते जाएगी वैसे वैसे क्वेश्चंस का लेवल बढ़ते जाएगा, वैसे वैसे आपको बहुत सारी चीज़ें आपको लर्न करने मिलेगी जो एग्जाम के लिए आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, तो इसका आंसर हमने कैसे किया, कैलकुलेशन करके देख लिया आपने, समझ में आ गया अप्रॉक्सीमेशन में, क्योंकि और दूसरी बात इसके डेटा ही ऐसा है और ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो ये इसी टाइप का, इसी टाइप से इसको सॉल्व करना पड़ेगा। अब आप सॉल्व करने बैठेंगे, आप सॉल्व तो कर लेंगे, एक्यूरेट वैल्यू भी ला लेंगे, बट हमें मिनिमम टाइम जो अभी आपको टाइम गिवन है उसमें हमें क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। इसलिए हमें ये देखना होता है कि हमारी अप्रोच क्या होना चाहिए, बेस्ट अप्रोच, हम कहाँ अप्रॉक्सीमेशन लगा सकते हैं, कहाँ हम कैलकुलेशन को नहीं करेंगे तो भी हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको सोचनी पड़ती है, ये सारी चीज़ें क्या करनी पड़ती है आपको, और ये प्रैक्टिस करनी पड़ती है एग्जाम से जाने से पहले, है ना। अब आप इन इन इस क्लासेस को आप चार से पाँच बार देखेंगे और इनकी बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपके माइंड में क्लियर हो जाएगी, है ना। हो गया, चलिए आगे, चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। सबसे पहले डेटा को रीड करना है और बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि डेटा में क्या क्या गिवन है। आपको बोला क्या है, in the following bar diagram number of shirts trouser manufactured by five different companies M N O P Q, है ना। तो ये पांच डिफरेंट कंपनीज है। Okay, has given the ratio of the shirt and trouser uh, given adjoining। तो जो M कंपनी में है टोटल शर्ट्स फाइव रेशियो में है और ट्राउज़र कितने हैं, थ्री रेशियो में। अगर हम बात करें तो M कंपनी में टोटल कितने हैं, तो टोटल है 960। अगर हमें शर्ट की बात करें तो शर्ट कितने होंगे, फाइव होंगे। कितने में से, टोटल में से, टोटल कितने हैं, एट होंगे, क्योंकि फाइव शर्ट है और तीन क्या है, ट्राउज़र है।
अगर हम इसकी बात करें one hundred one one two P company में, पी कंपनी ये रही, इसमें शर्ट्स है तीन रेशो में और ट्राउज़र है फाइव रेशो में, यानी फाइव की वैल्यू निकालना है कितने में से, एट में से, एट से डिवाइड करेंगे ये जाएगा वन टाइम, फिर जाएगा फोर टाइम, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी, ठीक है। आगे बात समझ में, ये टोटल क्वांटिटी है, ये टोटल क्वांटिटी है ट्राउज़र और शर्ट की क्वांटिटी है सभी में एम एन ओ क्यू में, ठीक है। चलो डेटा रीड कर लिया, डेटा समझ में आ गया है। हम सीधा जाएंगे क्वेश्चन पे और क्वेश्चन से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, है ना। तो आपके पास एक एक मिनट, आपके पास आ, क्या करना है, आपको वीडियो को पॉज करके पहले क्वेश्चन को खुद सॉल्व करना है और उसके बाद मेरा एक्सप्लेनेशन देखना है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं भाई क्या करना है इस क्वेश्चन में। देखते हैं क्या बोला है। What is the average number of shirts manufactured by the company M N M O Q. Average निकालना है, क्या निकालना है, एवरेज। और किसका निकालना है एवरेज, तो शर्ट्स का निकालना है। किसका निकालना है, शर्ट्स का। शर्ट्स कितनी है एम में, तो फाइव है, कितने में से, फाइव प्लस थ्री एट में से। तो एम में से निकाल लेते हैं शर्ट्स फाइव एट में से। फिर किसका लेना है, ओ का। ये हो गया ओ। ओ में शर्ट्स है सेवन, कितने में से, तो सेवन प्लस नाइन कितना हो जाएगा, सिक्सटीन, सिक्सटीन में से है। ओके हम्म ठीक है। देन क्यू, क्यू का ये हो गया। क्यू में शर्ट्स कितनी है, क्यू में एट शर्ट्स है, ठीक है, क्योंकि ये टोटल है एट और ये टोटल था सिक्सटीन और ये टोटल था कितना, तो ये ट्वेंटी फाइव था, ठीक है। तो एट ट्वेंटी फाइव में से कितने में से, ट्वेंटी फाइव में से, ठीक है। तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। एट वन ज़ा टू कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, ठीक है, प्लस फिर सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे, ये जाएगा वन टाइम, सॉरी हाँ सिक्सटी से जाएगा वन टाइम, फिर जाएगा वन टाइम, फिर जाएगा फाइव टाइम, और वन हंड्रेड फिफ्टीन तो सात सौ आठ सौ पाँच, तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा प्लस एट ज़ीरो फाइव हो जाएगा, कितना हो जाएगा एट ज़ीरो फाइव प्लस, ठीक है। अब इसका देख लेते हैं, पच्चीस से कटेगा ये चार बार, सिक्सटी फोर इंटू एट और फाइव वन टू हो जाएगा, कितना होगा फाइव वन टू, ठीक है। अब पूरे को ऐड कर लेंगे, two six hundred eight fourteen hundred और फोर्टीन फाइव नाइनटीन हंड्रेड हो जाएगा। एवरेज भी निकालना है क्यों हमें, चलो नाइनटीन हंड्रेड पहले ऐड कर लेते हैं, और फाइव और ट्वेल्व सेवनटीन हो जाएगा, सेवनटीन हो गया, सेवन हो गया, वन हो गया, नाइनटीन हो गया। अब इसको डिवाइड करेंगे इससे, अब इसको एवरेज निकालना है, थ्री से डिवाइड कर देंगे, इससे डिवाइड करेंगे थ्री से, थ्री से जाएगा ये सिक्स टाइम्स, बचेगा वन, फिर जाएगा थ्री टाइम्स, फिर बचेगा टू, फिर जाएगा नाइन टाइम्स। इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, सिक्स थर्टी नाइन, कितना हो जाएगा सिक्स थर्टी नाइन हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, सिक्स थर्टी नाइन हो जाएगा इसका राइट आंसर। ओके।
तो आई होप सभी को क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, है ना। स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। अब चलते आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व करके बताइए क्या होगा इसका आंसर फटाफट। चलिए देख लेते हैं भाई क्वेश्चन को, क्या बोला है क्वेश्चन में। तो बोला है the number of shirts manufactured by company P. तो कंपनी पी द्वारा मैन्युफैक्चर्ड शर्ट्स का आपको बताना है कि उसने कितनी शर्ट्स मैन्युफैक्चर्ड की है, यही बोल रहा है। चलिए देख लेते हैं कंपनी पी। कंपनी पी की बात करेंगे तो कंपनी पी में टोटल शर्ट्स है थ्री और ये कितना है फाइव है, कितना है फाइव। कंपनी पी ही बोला था ना। हम्म, the number of shirts manufactured by company P. तो पी की बात करेंगे तो टोटल है एट और एट में से थ्री पी में है ना, तो ये है पी, इसमें से थ्री में शर्ट मैन्युफैक्चर्ड किया था एट में से, एट से डिवाइड कर लो इसको जाएगा वन टाइम और हो जाएगा फोर टाइम, वन फोर्टी हो गया और फोर्टीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा फोर ट्वेंटी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा फोर ट्वेंटी होगा। ईजी क्वेश्चन था ये, है ना, तो कितना हो जाएगा फोर ट्वेंटी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, क्लियर है। चलो स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से फटाक से, फिर चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। What is the total number of trousers manufactured by company N and P. तो एन और पी का क्या बताना है, टोटल ट्राउजर्स का बताना है, किसका बताना है, ट्राउजर्स का। तो एन और पी में देख लेते हैं हम ट्राउजर्स। तो एन का टोटल जो है वो अगर इसको हम ऐड करें कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टी थ्री। और पी की बात करें तो पी हो जाएगा टोटल एट, इसमें से ट्राउज़र यहाँ नाइनटीन है और यहाँ कितने हैं फाइव है। ठीक है, तो एन की बात करेंगे तो एन ये है, इसमें हमें बताना है ट्राउज़र, तो ट्राउज़र बताना है तो हमें बताना है नाइनटीन की वैल्यू कितने में से, फोर्टी थ्री में से, कितने में से, फोर्टी थ्री में से। और पी में बताना है ट्राउज़र, ट्राउज़र यानी फाइव की वैल्यू बताना है।
कितने में से? एट में से। कितने में से? एट में से, ठीक है। जिसको हमने अभी डिवाइड किया था, वन टाइम जाएगा और फिर फोर टाइम जाएगा वन फोर्टी, तो ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा सेवन हंड्रेड प्लस इसको डिवाइड कर लेते हैं, ये तो इससे चार वन सिक्सटी हो गया, वन सिक्सटी और फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो ये फोर टाइम जा रहा है फोर्टी और ये हो जाएगा सेवन सिक्सटी, सेवन सिक्सटी, तो सेवन हंड्रेड और सेवन सिक्सटी यानी कितना हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फोर्टीन हंड्रेड सिक्सटी हो जाएगा, फोर्टीन हंड्रेड सिक्सटी इसका राइट आंसर होगा। कितना होगा? फोर्टीन हंड्रेड सिक्सटी इसका राइट आंसर होगा। ओके, क्लियर है सभी को? बताइए क्लियर है ना सभी को? कोई डाउट तो नहीं है कहीं पे क्वेश्चंस में? चलिए नहीं होगा, चलते आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपके सामने में, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए और बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। चलिए देख लेते हैं। The number of shirts manufactured by company Q, Q ये है, शर्ट्स इसमें एट मैन्युफैक्चर्ड की है, टोटल है ये twenty five. Q is what percent of total production? Total production का कितना परसेंट है वही पूछ रहा ना, प्रोडक्शन कितना हुआ टोटल ट्वेंटी फाइव हुआ है, कितना हुआ ट्वेंटी फाइव, तो बस एट बताना है, एट एट है शर्ट और कितने में से ट्वेंटी फाइव में से, और परसेंटेज बताना है इसका, तो मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, ट्वेंटी फाइव से जाएगा फोर टाइम, तो जो शर्ट है टोटल प्रोडक्शन का कितना है थर्टी टू परसेंट है, कितना है थर्टी टू परसेंट। बाकी जो रेस्ट होगी वो क्या होगी, ट्राउजर्स होगी, क्या होगी ट्राउजर्स। किस में होगा ये, तो ये कंपनी क्यू में होगा, किस में होगा, कंपनी क्यू में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। बताइए क्लियर है सभी को, क्लियर है ना? चलिए आगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। The ratio between the number of shirts manufactured by company M and that of trousers manufactured by company P. तो बताना है आपको रेशियो बताना है किसका, मैन्युफैक्चर्ड शर्ट बताना मैन्युफैक्चर्ड बाय कंपनी एम। तो एम की बात करेंगे, इसमें फाइव शर्ट मैन्युफैक्चर्ड की गई है, कितने में से, एट में से, एट टोटल है eight. Then trouser manufactured by company P, company P से ट्राउजर्स बताना है, कंपनी पी से ट्राउजर्स। तो कंपनी पी में भी ट्राउजर्स कितने हैं, पाँच है, कितने में से, टोटल एट में से, ठीक है, कितने में से, टोटल एट में से। ओके, अब देख लेते हैं एम का, एम का टोटल कितना है, तो एम का टोटल है नाइन सिक्सटी। नाइन सिक्सटी का कितना लेना है, तो नाइन सिक्सटी का फाइव बाई एट लेना है, ये तो है एम का, किसका हो गया ये, एम का हो गया शर्ट। और इधर क्या लेना है आपको, पी का लेना है ट्राउज़र, पी का क्या लेना है, ट्राउज़र लेना है, ठीक है। यहाँ देखो पी का ट्राउज़र लेना है। अब पी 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 कितना है, तो वन वन टू ज़ीरो है, कितना है वन वन टू ज़ीरो, और इसका भी कितना लेना है आपको, फाइव बाई एट लेना है, कितना लेना है, फाइव बाई एट। ये इससे ये कैंसिल हो जाएगा, जीरो से ये कैंसिल हो जाएगा, सोलह से कटेगा ये छः बार, सोलह से कटेगा ये सात बार, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कितना हो जाएगा, सिक्स रेशियो सेवन, कितना हो जाएगा, सिक्स रेशियो सेवन। इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सिक्स रेशियो सेवन, यानी कि option number E is the right answer. क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, क्लियर है ना सभी को? तो I hope सभी को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। ये क्वेश्चन वैसे डिफिकल्ट नहीं था, इजी क्वेश्चन था, है ना, तो ये आप क्वेश्चन आराम से कर सकते थे, है ना। चलिए अब चले आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से फटाक से। अब चलते हैं हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सबसे पहले आपको डेटा को रीड करना है, बोला है marks obtained different student in different subject. तो मार्क्स ऑब्टेन किए गए डिफरेंट स्टूडेंट ने डिफरेंट सब्जेक्ट में, कौन कौन से डिफरेंट सब्जेक्ट है, ये सारे डिफरेंट सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है और फिर मैक्सिमम मार्क्स दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये है हिंदी, फिर इंग्लिश है, फिर मैथ्स है, फिर एसएसटी है, फिर साइंस है, फिर संस्कृत है, फिर फिजिक्स है, फिर एजुकेशन है, ये सारी चीज़ें आपको गिवन है। ओके, अब आगे बोल रहा है ये अनुपमा हो गया, ये भास्कर हो गया, ये चारू हो गया, दीपक हो गया, गरिमा हो गया, ये आपको गिवन है, ठीक है। और ये परसेंटेज नहीं है, ये परसेंटेज नहीं है, ये मार्क्स है। क्या है, हंड्रेड में से एटी फाइव मार्क्स है, फिर ये फिफ्टी सेवेंटी फाइव में से सिक्सटी फाइव मार्क्स है, फिर ये फिफ्टी में से ट्वेंटी फाइव मार्क्स है, तो ये मार्क्स है, इसे परसेंटेज मत समझ लेना, ठीक है। अगर परसेंटेज गिवन होता, क्योंकि यहाँ बताया है मार्क्स ऑब्टेन, है ना, मार्क्स बताया, अगर परसेंटेज बताता तो हमें परसेंटेज की तरह ट्रीट करते, ठीक है।
तो चलिए डाटा हो गया है रीड करके, क्वेश्चन आपके सामने में है, क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व कीजिए और बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए फटाफट। How many students have scored lowest marks in two or more subject. तो सबसे कम मार्क्स, लोवेस्ट मार्क्स कौन किस किसने लिए हैं? तो हिंदी की बात करें तो हिंदी में सबसे जो लोवेस्ट मार्क्स है वो किसने लिए? 55 लिए, और किसने लिए? विशाल ने। ये हो गया विशाल का, ठीक है, वी विशाल ने लिया है। फिर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में सबसे लोवेस्ट मार्क्स कितने हैं? 62 है, वो किसके हैं? तो वो है दीपक के, तो यहाँ हो गया दीपक। फिर मैथ्स की बात करेंगे तो मैथ्स में सबसे लोवेस्ट मार्क्स लिए है 55, किसने लिए? भास्कर ने, बी हो गया। उसके बाद एसएसटी में अगर बात करें तो सबसे लोवेस्ट मार्क्स जो है वो 63 है, ये किसने लिए? चारू ने। फिर साइंस की बात करेंगे तो साइंस में सबसे लोवेस्ट मार्क्स किसने लिए? 44 लिए है, किसने लिए? विशाल ने। फिर संस्कृत की बात करेंगे तो सबसे लोवेस्ट मार्क्स लिए है 28, किसने लिए है? विशाल ने। सॉरी 28 नहीं, लोवेस्ट मार्क्स 25 होगा, ये किसने लिए है? चारू ने लिए हैं। और फिर देन फिजिक्स एजुकेशन में सबसे जो लोवेस्ट मार्क्स है वो किसने लिए है? तो वो लिए है विशाल ने। किसके लिए है? विशाल ने। तो बोल रहा है how many students have scored lowest marks in two or more subject, तो दो सब्जेक्ट में, तो विशाल ने तीन सब्जेक्ट में लोवेस्ट मार्क्स लिए, 1 2 और 3, तो ये भी काउंट होगा, ये हो गया विशाल, एक काउंट हो गया। और कौन है जिसने दो मार्क्स, दो सब्जेक्ट में कम मार्क्स लिए? तो वो है चारू। चारू ने भी दो सब्जेक्ट में कम मार्क्स लिए है, तो ये भी हो गया एक, दो या दो से ज़्यादा। उसके बाद भास दीपक ने एक ही सब्जेक्ट में लिया था तो ये काउंट नहीं होगा, और भास्कर ने भी एक ही सब्जेक्ट में लिया तो ये भी काउंट नहीं होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा कितना हो जाएगा? 2 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 2। तो option number A is the right answer. क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, क्लियर है सभी को? तो दो पर्सन ऐसे हैं जिन्हें दो, टू, दो सब्जेक्ट या उससे ज़्यादा सब्जेक्ट में कम मार्क्स लिए हैं, वो है विशाल और दूसरा है चारू। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन के सामने में है, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए और जल्दी से बताइए कि इसका एक्सप्लेनेशन क्या होगा।
Who has scored highest marks in all subject together, तो किसने ऑल सब्जेक्ट मिला के सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मार्क्स लिए, है ना। तो अब आपको हाईएस्ट मार्क्स किसने लिए हैं ऑल सब्जेक्ट मिला के, आपको ऐसे काउंट नहीं करना है, आपको देखना है कि देखो 85, 95, 87, 87, तो मतलब अच्छे मार्क्स है ये। फिर इसकी बात करेंगे तो यहाँ एक ही में नाइन, एक ही में 97 है, बट इसके बाद ये 55 हो गया, ये 77 हो गया, तो ये भी उतने अच्छे मार्क्स नहीं है। तो ये हमें दिख रहा है सबसे हाईएस्ट मार्क्स, ठीक है। आगे देखते हैं और ऐसा कौन सा पर्सन है, और ये देखो ये 64 ये भी नहीं हो सकता, 78 ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी ठीक मार्क्स नहीं लग रहे हैं, है ना, ये तो हाईएस्ट हो ही नहीं सकता, ठीक है। उसके बाद 60 ये लाइन भी आपकी हाईएस्ट नहीं लग रही है, ठीक है। हाँ, फिर ये लाइन लग रही है कि इसमें 90 हो गया, फिर 82 हो गया, 81 हो गया, 79 हो गया, ये थोड़े ठीक लग रहे हैं, ठीक है। चार सब्जेक्ट वाले ये भी नहीं लग रहे। तो कुल मिला के भास्कर, चारू और दीपक और विशाल का तो हाईएस्ट मार्क्स हो ही नहीं सकते। अब दो ही पर्सन बचे, दो ही पर्सन के हमें कंपेरिजन करना है, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर देखो एक पर्सन 90 वाला है और यहाँ पे एक पर्सन एक सब्जेक्ट 90 वाला है, बट दूसरे जो दो सब्जेक्ट है वो 85 प्लस है। यहाँ 85 से 85 से लेस है, यहाँ भी 85 से लेस है, यहाँ भी 85 से लेस है। तो ये तो हाईएस्ट मार्क्स हो ही नहीं सकता उस कंडीशन में। अब यहाँ भी देखो अगर हम अदर सब्जेक्ट की बात करें, अदर सब्जेक्ट की बात करें तो ये भी 75 में 65 लिया है और 50 में से 35 लिया है और 75 में से 71 लिया है। तो हमें देख के ही समझ में आ रहा है ऑब्जर्व करके कि हम ऐड करने की नीड नहीं पड़ी है कि अनुपमा के ही मार्क्स क्या होंगे, सबसे हाईएस्ट होंगे, क्या होंगे, सबसे हाईएस्ट होंगे पूरे ऑल सब्जेक्ट मिला के, है ना। क्योंकि देख के समझ में आ रहा है, हमने ऑब्जर्व कर लिया है सारी चीज़ों को और ऐड करने की नीड ही नहीं पड़ी। तो आपको मैं बता रहा था कि हमें हमेशा हर क्वेश्चन में ऐड करके देखने की नीड नहीं पड़ती, अगर ऐड करोगे तो बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। सिंपली ऑब्जर्व करके भी हम देख सकते थे, जैसे मैंने आपको ऑब्जर्व करके बताया। तो इस हिसाब से अनुपमा का क्या होगा, हाईएस्ट मार्क्स होगा। क्या होगा, अनुपमा का हाईएस्ट मार्क्स होगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्लियर है ना सभी को? चलिए आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चलिए जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। What is the percentage of Deepak marks up to two digit after decimal in the all subject together? तो दीपक के मार्क्स बताना है two digit in all subject together.
ठीक है भाई, दीपक से मार्क देख लेते हैं सबसे पहले। सबसे पहले सब्जेक्ट की बात करें, टोटल टोटल सब्जेक्ट कितना हो जाएगा, hundred, two hundred, three hundred, four hundred, four hundred और ये कितना हो जाएगा वन फिफ्टी और ये फिफ्टी, टू हंड्रेड, तो one four hundred plus two hundred कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड। कितना हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, अब आगे देख लेते हैं आगे क्या करना है। दीपक के मार्क ऐड कर लेते हैं। जो कि सिक्स, ये हो जाएगा ट्वेल्व, ये हो जाएगा एटीन, एटीन प्लस एट कितना हो जाएगा twenty six, twenty six plus seven thirty three, thirty three plus nine forty two, कितना हो जाएगा forty two, four four hundred twenty. ठीक है, अब इसके बाद यूनिट डिजिट ऐड कर लेते हैं। यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा, five plus two seven, seven seven ये हो जाएगा टेन, सेवनटीन, कितना हो जाएगा सेवनटीन, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव फोर हंड्रेड थर्टी सेवन। ठीक है, दीपक के टोटल जो मार्क्स है वो कितने हैं, फोर थर्टी सेवन है, और टोटल जो मार्क्स है कितने हैं, सिक्स हंड्रेड है सारे सब्जेक्ट के मिला के। अब इसका क्या बताना है, परसेंटेज बताना है। क्या बताना है, परसेंटेज बताना है। तो उसको करेंगे हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो दो जीरो से दो जीरो हो गया कैंसिल। अब इसको करेंगे सिक्स से डिवाइड, सिक्स से कर लो भी डिवाइड, क्या जाएगा वन बचेगा, फिर सिक्स से जाएगा टू टाइम्स, ठीक है, फिर कितना बचेगा फाइव बचेगा, और फाइव बाई सिक्स की वैल्यू कितनी होती है, तो फाइव बाई सिक्स की वैल्यू अगर आपने परसेंटेज पढ़ा आपको पता होना चाहिए eighty three point three three percent होती है। तो सेवेंटी टू पॉइंट इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, एटी थ्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एटी थ्री, यानी कि option number E is the right answer. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा, ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, क्लियर है सभी को, बताइए क्लियर है ना सभी को, है ना, क्लियर है सभी को। चलिए आगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए जल्दी से, सॉल्व करके आंसर क्या होगा इसका। Marks obtained by Charu in Hindi are what percent. Charu, Charu ने हिंदी में, चारू ने हिंदी में मार्क्स लिए हैं सिक्सटी फाइव। कितने लिए, सिक्सटी फाइव मार्क्स लिए हैं, sixty five. Marks obtained by Anupama in the same subject. Anupama, Anupama ने हिंदी में लिए कितने, तो हिंदी में लिए उसने एटी फाइव।
तो व्हाट परसेंट बोल रहा है तो मतलब सिक्सटी फाइव एटी फाइव का कितना परसेंट है आपसे पूछ रहा है, ठीक है। इंटू करेंगे हंड्रेड, क्या करेंगे, इंटू हंड्रेड करेंगे, ठीक है, हंड्रेड करेंगे तो जाएगा ट्वेंटी टाइम्स और ये जाएगा कितने टाइम्स, ये जाएगा सेवनटीन टाइम्स, तो ये हो जाएगा वन थर्टी और एक जीरो आ जाएगा, हो जाएगा सेवनटीन, ठीक है, सेवनटीन हो गया। अब सेवनटीन से डिवाइड कर लो इसको डायरेक्ट, सेवनटीन से जाएगा ये कितने टाइम चल जाएगा, सेवन टाइम, सेवन टाइम चले जाएगा, बचेगा अलेवन, तो वन हंड्रेड टेन हो गया। फिर जाएगा फाइव टाइम्स, एक सेकेंड, सिक्सटी फाइव दिया है क्या, दीपक का ही लेना था ना, चारू का लेना था, okay okay okay, sorry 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 ना, चारू का लेना था, दीपक का ले लिया हमने। देखिए इसको कंपेयर करना है चारू को, चारू की बात करेंगे तो हमने दीपक का लिया था, चारू का है सिक्सटी फोर, तो हो जाएगा सिक्सटी फोर अपॉन, इसको कंपेयर करना है किससे, अनुपमा से, अनुपमा का कितना है एटी फाइव इंटू कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हंड्रेड। अब ये जाएगा फाइव से जाएगा सेवनटीन टाइम्स और जाएगा ट्वेंटी टाइम्स, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one twenty eight zero upon कितना हो जाएगा सेवनटीन, कितना हो जाएगा सेवनटीन, सेवनटीन से डिवाइड कर लो भाई इसको, तो सेवनटीन से अगर इसको हम डिवाइड करेंगे तो ये जाएगा सेवन टाइम्स, ठीक है, कितना हो जाएगा नाइनटीन, नाइनटीन हो जाएगा, एट और नाइन आ जाएगा, ठीक है, नाइन हो गया, फिर बचेगा फाइव टाइम जाएगा, फिर बचेगा फाइव, फाइव बचेगा, फाइव यानी फिफ्टी हो गया, और ये आएगा टू टाइम्स, कितने बार चला जाएगा टू टाइम्स, तो फोर्टीन बचेगा, फिर फोर्टीन से जाएगा नाइन टाइम्स चल जाएगा, कितने बार जाएगा नाइन टाइम्स। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा seventy five percent, seventy five point two nine percent, कितना हो जाएगा seventy five point two nine percent होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है what are the average marks obtain by all subject together in science. तो जल्दी से आंसर करके बताना है कि क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए क्या बोला है, what are the average marks obtain by all subject together science, average marks obtain by all subject together in science, है ना, इन साइंस बोल रहा है वो, ठीक है। तो देखो ध्यान से, what are the average obtain student together in science, ठीक है, ये हो गया साइंस की बात हो गई है, ओके।
हम्म, देख लेते हैं, है ना, क्या करना है इस क्वेश्चन को। What are the average marks obtained by all student together in science. तो साइंस में देख लेते हैं ऑल स्टूडेंट टुगेदर, उसका एवरेज निकालना है। तो ये हो गया साइंस के मार्क्स, सबको ऐड करके उसको एवरेज निकालना है। तो देखो कर लेते भाई, तो कितना हो जाएगा, साइंस सिक्स सिक्स हो गया, twelve, twelve plus five seventeen, seventeen plus seven हो गया twenty four, twenty four plus eight thirty two, three twenty हो गया, ठीक है। फिर यूनिट डिजिट ऐड कर लीजिए, फाइव प्लस फाइव टेन हो गया, टेन प्लस टू ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन हो गया, sixteen plus nine twenty five हो गया। तो कितना हो जाएगा थ्री फोर्टी फाइव, कितना हो जाएगा थ्री फोर्टी फाइव हो गया, ठीक है। एवरेज निकालना कितने सब्जेक्ट है, तो छः पर्सन है, तो छः से कर देंगे डिवाइड, छः से जाएगा टू टाइम्स चले जाएगा, सॉरी फाइव टाइम्स चले जाएगा, जाएगा फोर, फिर सेवन टाइम्स चल जाएगा, ठीक है, फिर बचेगा वन, फिर जाएगा फाइव। तो इसका जो एवरेज हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, फिफ्टी सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा। कितना हो जाएगा, फिफ्टी सेवन पॉइंट फाइव इसका राइट आंसर होगा। हो जाएगा फिफ्टी सेवन पॉइंट फाइव इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्लियर है सभी को, क्लियर है ना? चले आगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट में बताया है percentage of marks obtained by different student in different subject. एक सेकेंड है ना, वन सेकेंड वन सेकेंड। जब तक आप डी आई को रीड करो, डेटा को रीड करो भाई, di को, ये है आपकी di, डेटा को रीड करो जब तक आप।
चलिए अब ये क्वेश्चन को कर लेते हैं सॉल्व, है ना। ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, क्या बोला इस क्वेश्चन को, the percentage of marks obtained by different students in different subject. तो डिफरेंट स्टूडेंट है डिफरेंट सब्जेक्ट में, हिंदी की बात करेंगे वन फिफ्टी, इंग्लिश की बात करेंगे वन फिफ्टी, ये आपको गिवन है और ये परसेंटेज है ना, सिक्सटी परसेंट है, ये सिक्सटी फोर परसेंट है, सिक्सटी सेवन परसेंट है, फिफ्टी नाइन परसेंट है, ये आपको सारा डेटा आपको गिवन है, ठीक है, सारा डेटा गिवन है। तो आपसे देख लेते हैं क्या पूछा है। How many marks did Himani get in the all subject together. तो हिमानी ने पूरे सब्जेक्ट मिलाकर कितने मार्क्स लिए आपको बताना है। तो हिमानी की बात ये है, ये 58, अगर 150 की बात करें, अगर 100 के रिस्पेक्ट में 150 देखा जाए तो 100 के रिस्पेक्ट में अगर 150 की बात करेंगे ये हो जाएगा थ्री बाई टू, ठीक है। वैसे 120 की फाइव की बात करेंगे तो 125 जो होगा 100 के रिस्पेक्ट में कितना हो जाएगा, फाइव बाई फोर हो जाएगा, है ना। और इसकी बात करेंगे 75 की, तो 75 100 के रिस्पेक्ट में कितना हो जाएगा, थ्री बाई फोर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, थ्री बाई फोर, ठीक है। तो आपको जो भी मार्क्स परसेंटेज दिया है उसका उतना परसेंट आपको लेना है, तो उससे क्या होगा, चीज़ें आपकी ईजिली सॉर्टेड हो जाएगी। ठीक है, देखो ध्यान से, है ना, तो ध्यान से समझ लो इस क्वेश्चन को, ठीक है, क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है ये, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो अगर हंड्रेड की जगह वन फिफ्टी है तो इसका आपको थ्री बाई टू लेना है, कितना लेना है, थ्री बाई टू लेना है। तो टू से डिवाइड होगा, हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, और ट्वेंटी नाइन टू थ्री कितना हो जाएगा, एटी सेवन डायरेक्ट आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। यहाँ भी कितना लेना है, यहाँ भी आपको थ्री बाई टू लेना है, तो टू से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा थर्टी, थर्टी प्लस थ्री कितना हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा। हिमानी की बात कर रहे हैं ना, यहाँ भी कितना हो जाएगा थ्री बाई टू, तो ये हो जाएगा कितना, तो ये हो जाएगा थर्टी टू इंटू थ्री कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा नाइन्टी सिक्स, ठीक है। फिर ये कितना हो जाएगा, फाइव बाई फोर हो जाएगा, फाइव बाई फोर तो अभी तो नहीं आएगा, इसको आगे चेक कर लेते हैं, ये हो जाएगा थ्री बाई फोर, ये भी आ, नहीं होगा, इसको बाद में देखते हैं ना, ये होगा थ्री बाई फोर, ठीक है। हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन इंटू थ्री, तो फिफ्टीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा।
फिफ्टीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव, ठीक है, प्लस इसको देख लेते हैं, ये भी कितना हो जाएगा, थ्री बाई फोर, तो एटीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा, फिफ्टी फोर, प्लस ये कितना हो जाएगा, वन बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा थर्टी थ्री, कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री। अब ये दो पोर्शन बचे, कौन कौन से पोर्शन बचे, एक ये वाला और एक ये वाला, है ना, तो इसको मैं अलग कर देता हूँ, तो इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए पहले फिफ्टी फोर, तो टू और two seven, two twenty seven upon four plus इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन अपॉन फोर, इसको पूरे को ऐड कर लो भाई, तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर एट्टी, कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर एट्टी, और फोर एट्टी को अगर आप फोर से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी आ जाएगा, कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी, ठीक है। तो आई होप ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। अब हम कर लेते हैं इनको ऐड, क्या कर लेते हैं, इनको ऐड कर लेते हैं, तो एट और नाइन सेवनटीन, सेवनटीन और नाइन ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स और four thirty, thirty plus five thirty five, thirty five plus three thirty eight, thirty eight plus twelve fifty हो जाएगा, कितना हो जाएगा, फाइव हंड्रेड, कितना हो गया, फाइव हंड्रेड हो गया, ठीक है। Seven plus six thirteen, thirteen plus five eighteen, eighteen plus four twenty two, twenty two plus three twenty five. इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, फाइव ट्वेंटी फाइव होगा, कितना होगा, फाइव ट्वेंटी फाइव, यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, क्लियर है सभी को, कोई डाउट? क्लियर है ना, अब कोई डाउट तो होगा नहीं। चलिए आज की क्लास यहीं तक रखेंगे, है ना। ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। आपको क्लास कैसी लगी और डीआई का जो सारी सीरीज थी आज हमने ख़त्म कर दी है। अब नेक्स्ट टाइम से हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, या हो सकता है आपका रीजनिंग का टॉपिक में पढ़ा हो आपको, ठीक है। चलिए, thank you so much guys, thank you very much. आज की क्लास यहीं तक।